आप सब अच्छे होंगे दोस्तो ये वीडियो में नहीं बनाने वाला था दोस्तो लेकिन मुझे मजबूर होकर मुझे वीडियो बना रहा है दोस्तो मैं बनाना पर रहा है मुझे वीडियो मैं नहीं चाता था कि मैं कुछ कॉंट्रोवर्सी करूँ नहीं चाता था मैं इस च करने वाला हूं आज इसी के उपर अभी-अभी मैंने वेकेंसी देखी थी रेडियो थेरापी टेक्लोचिस्ट की देखिए रेडियो थेरापी का इंडस्ट्री मुझे खाना नहीं दे रहा है अभी और कभी देगा भी नहीं मुझे पता है सैलरी क्योंकि अभी मैंने जो एक शौकिंग कर दिया, freshers के लिए एक vacancy आया है दोस्तों सिदेविना एक cancer hospital मीरज ना कहा से ना सांग लिखा हो है तो वहाँ से vacancy आया है दोस्तों, तो वहाँ पर दोस्तों उन्होंने लिखा है, urgent basis में टेक्नोलोजिस चाहिए, vacancy चाहिए, radio therapy लेकिन उन्होंने लिखा है, freshers not allowed freshers candidate don't give CV ये आप क्या कर रहे है तो freshers कहा जाएंगे job दूढने ज्यादा तर तो freshers ही बैठे है यहाँ पर ज्यादा तर freshers ही बैठे है यहाँ पर घर पर job के लिए जो experience है वो लोग तो job कर रहे है तो वो लोग छोर के आएंगे कि आपके पास job करने के लिए urgent basis में और आप salary देंगे उतना, आपकी आउकाद है salary देने की उतनी उस technologist को technologist तो बोलने का मन नी करा technician बोलने का मन करा फिर भी मैं respect देके बोल लाँ आप जो बोल रहे है freshers are not allowed ऐसे जो लिक रहे है freshers are not allowed आपका क्या, आपको तो salary मिल रहा है आप मजे मार रहे है TPS room में बैठ के लेकिन उस बंदे का क्या है जो बंदा join करेगा urgently दो हपते के अंदर उसको salary भी कम मिलेगा वो भी urgent basis contractual भी हो सकते है आप बोलेंगे इतने मंद के लिए फिर आप बोलेंगे कि काम अच्छा होगा तब ही रखेंगे यह सब politics skill क्या करने वाले क्या होगा इसब politics skill क्या आप लोगा दोस्तो मैं वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ दोस्तों पर मुझे बनाना पर रहा है क्योंकि उन्होंने बोला वो उन्होंने select कर लिया हर जगा ऐसा ही होता है यह radio therapy industry में ही चल रहा है आप CV भेजेंगे फिर बोलेंगे already selected candidates तो ऐसे ही हो रहा है हर जगा कोई अपना बंदा ले रहा है यह कर रहा है हो कर रहा है तो ऐसे करके कितना चलेगा और politics आप जो बोल रहा है आपको experience बंदा चाहिए फिर आप salary भी कम देंगे फिर आप fresher को भी रखेंगे उदर भी आप salary कम देंगे उसको तो यह तो आपके basis पे नहीं होगा ना भाईया जो भी आप है respected ma'am और teacher या फिर जो भी है आप छाते हो तो नहीं होगा ऐसे यह पर जो काम करेगा सेलरी Ben가요 अब बोले आप कि उसको काम नहीं आता है तो काम काम सिखाने से उ आएगा नहीं है यह कोई फिरेंस नहीं है यह पार हर कोई फ्रेशर स्तेर आप आख्अधोर एटने में यह पोस्ट दिया है कि freshers are not allowed for submitting CV उनकी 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 उकात क्या है भाई क्या है उनकी उकात जो आप बोले freshers are not allowed इसलिए मैंने कही रेडियो थेरेपी का job join नहीं किया इसलिए मुझे भी आये थे कईसे जो आये थे वही लिंक थूआया था सब तभी मेरा आया था job offer और मैं 20,000 में जॉइन नहीं करना चाहता था वह मैंने विडियो बना दिया था आप लोग लेकिन आप लोग जो कर रहे है पॉलिटिक्स कर रहे है कई जगा ऐसा हो रहा है मेरे साथ जो हुआ था पहले एक बार दिल्ली में दिल्ली में इसलिए छो रहा हूँ वह स्टेट वहाँ मैंने बात करके आया कि मेरा job होगा वहाँ पर लेकिन मैंने जुनियर को रख लिया नाम नहीं लूँगा उसका में कि वहाँ वह इंटर्शिप करने गया था 6 मंद का फिर उसको रख लिया और मेरा पता साफ कट तो ऐसा जो कर रहे है आप लोग यह सब करके क्या फाइदा होगा आप लोगो कुछ फाइदा नहीं होने वाला इससे करके फ्रेशर की रेस्पेक्ट नहीं है फ्रेशर ने पार बात करके किया है कि जौ उसको रखेंगे तो उसको ही रखेंगे न आप दूसरी जो आया उसको क्यों रखेंगे फिर पिर और फुलर फ्रेशर ना or not allowed यह क्या कर रहे है आप लोग क्या कर रहे है अप लोग कि इस इसलिए में रेडियो थेरपी इंडॉस्त्री में नहीं कर रहा हूं पर रहा है लोग डू को नहीं कर रहे जोंपर सिर्फेर क्राइब तो बेकार बैटा सब्सक्राइब करवा। उसको जाता है जा आता यह कुछी मोड़ बनाना बोल देगा बस अग्णोर कर देगा तो एसे करके नहीं होगा आप जो यह सब कर रहे हो ना फ्रेशर्स नॉट अलाओड यह करके कुछ फाइदा नहीं होने वाला मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था दोस्तो अगर मैं रेडियो थेरापी कर वीडियो बना दू ना दोस्तो पूरा दिन चला जाएगा इसलिए मैं नहीं बनना चाहता लेकिन यह लोग जो कर रहे है अभी यह next level का scam कर रहे है इससे scam industry होगे अब दोस्तो अपना आदमी बुला रहे है salary भी अपने मर्जी से दे रहे है जो मर्जी वो कर रहे है लेकिन इससे क्या होगा दोस्तो वक्चों का future बरबाद हो रहा है क्या हो रहा है इसे बच्चों का future बरबाद हो रहा है so यह सब मैं आपको बोल रहा हूँ जो fresh हा रहे है दोस्तो जो radio therapy मत करिए मत करिए radio therapy कुछ और करिए skills दूसरा में focus करिए अपना यह सब मत करिए मेरी तो radio therapy से वही उतर चुकी है मतलब इस industry से मेरा वही उतर चुका है पुरा क्योंकि अब इस industry में कुछ रखा नहीं है politics और scam क्या लावा एक ज़मान में बहुत respect देता था radio therapy को लेकिन जब मैं देखा यह scam हो रहा है सब कुछ तो फिर मैं हट गया पीछे यह scam मेरे लिए नहीं है मुझे अच्छा नहीं लगता मेरी जिंदीगी वो नहीं है मेरी जिंदीगी मेरे माब को support करना है उनको पैसा देना है radio therapy मैं नहीं कर सकता यह सब चीजों में politics में senior junior यह सब नहीं कर सकता तो मैं इस लिए मैं हट गया मुझे job मिला भी था मैं नहीं गया क्योंकि मुझे इतना कम salary में नहीं जमेगा मैं बताया था वीडियो में तो आप लोग जो यह कर रहे है freshers are not allowed यह सब कर के कुछ फाइदा नहीं होगा कितने लोग कितने लोग अपने kidney जला के radio therapy पर रहे किटनी जला के radio therapy पर रहे radio therapy से job मिलेगा फिर salary कितना मिलता है 20,000, 22,000, 15,000 उसे क्या होगा कुछ नहीं होगा तो यह सब जो click रहे हैं आपकी आउकाद नहीं है आपकी उतनी freshers are not allowed freshers are not allowed यह सब मत करिए अभी वक्ते सुधर जाईए सुधर जाईए सुधर जाईए इससे जादा मैं कुछ बोलूँगा नहीं क्योंकि यह industry से मुझे खाना नहीं देता मेरे दिल से उतर चुकी है यह industry रभी मेरे दिल से उतर चुका है industry तो अब मेरे लिए यहाँ पर कुछ रखा नहीं है तो मैं यह वीडियो इसलिए बना रहा था क्योंकि इन्होंने ऐसा क्यों लिखा कि freshers are not allowed freshers not allowed freshers नहीं करेंगे तो कौन करेगा job freshers ही तो बैठे घर पे freshers ही बैठे घर पे कोई experience वाला घर पे नहीं बैठा experience वाला काम कर रहा experience वाल आपके पास नहीं आएगा job करने अगर आप high salary देंगे तभी वो छोर के आएगा urgently नहीं तो नहीं आएगा तो काम सिखाईए freshers को लीजिए ऐसा मत करिए मैं नहीं बोलना चाहरा हूँ फिर भी वीडियो बनाना पर रहा है आप लोगी हर्कतों की वाई से मुझे वीडियो बनाना पर रहा है आप लोग सब सोचल मीडिया में कर रहे है आप लोग की हरकतों की वह से मुझे वीडियो बनाना पर रहा है तो मैं वीडियो नहीं बनाता मुझे कोई शौक नहीं है रिडियो इंडेस्ट्री में था कि उंगली करने का कोई शौक नहीं है मुझे को इंडेस्ट्री मुझे खाना नहीं देता मुझे पैसा नहीं देता सम करिए फ्रेशाइस को मौका दीजिए मैं बहुत गुस्से में हूँ आज यह जो हुआ चीज नहीं होना चीए था यह नहीं चाहता था मैं वीडियो बनाओं और कुछ लोग जो मुझे बोले ना मेरी आवकाद नहीं है बेटा जब तुम इस्कूल में थे ना तब मैं इस सब कर रहा हूं पॉलिटिक्स जब तुम माचिस की डिपी में इस्कूल में थे ना तब मैं इस सब पॉलिटिक्स खेल रहा था समझ रहे ना तो मुझे मत सिखा यह क्या करना है तो समझे ना फ्रेसेस को मौकादी जी चलिए बाइ जाता मुझे भी बोलने का नहीं